ये रहा आपके सामने, इसके अंदर दोनों पार्ट है तो हम दोनों ही करने वाले हैं यहाँ पे। क्वेश्चन को मैं थोड़ा छोटा करूंगा क्योंकि एंट्री ज्यादा बड़ी-बड़ी हो जाएगी। ऑलरेडी क्वेश्चंस आपके बुक में है भी, तो मैं थोड़ा क्वेश्चन को स्मॉल करता हूँ। क्वेश्चन में कहता है कि एक कंपनी ने परचेज किया from market its own debenture 400, 10% debenture 100 rupees each 90 rupees. खरीदा कब इसने? 31/12 को। कहता है कंपनी ने एक खरीदा 400 debenture 100 रुपए का 31/12 को। कैलकुलेट द प्राइस एक्सक्लूसिवली, आपका जो कैलकुलेट करना है प्राइस वो debenture पे करना है कोटेड। एक आप cum interest मान के करिए और एक और debenture interest आपका पेड होता है 31 मार्च को और 30 सितंबर every year. Generalise the both, assume debenture are not yet cancel, यानी आप ये मानिए debenture कैंसिल यानी कौन सा हो गया फिर इन्वेस्टमेंट हो गया, ठीक है ना, कैंसिल नहीं हुआ तो। तो यहाँ पे दो है, पहले तो हम पहले कौन सा करेंगे सर, पहले तो आप वो वाला कर दो जो कि हमारा cum interest है जो हमने सीखा है, फिर हम दूसरी साइड किसका कर लेंगे सर, ex interest का कर लेंगे। चलिए सर, सर कैसे करोगे, हम एक फिर से लाइन ड्रॉ कर लेते हैं ताकि हमें डेट का अच्छे से क्लियरिटी मिल जाए कि क्या डेट पे क्या होने वाला है। पहला जो इंटरेस्ट ये हो गया हमारा 1/4 और ये जो हो गया हमारा क्या हो गया 31। इस डेट पे जो हमारा 1/4 को जो हमारा पेमेंट होगा सबसे पहले बीच में मिड में डाल देते हैं। पेमेंट होता है हमारा 30 सितंबर को और एक पेमेंट होता है मार्च, यही है 30 सितंबर और 31 मार्च। तो पहले सितंबर में होगा फिर मार्च में होगा, ऐसे पेमेंट चलता है। और इससे पहले क्या होगा अगर देखा जाए तो उसके अकॉर्डिंग चलेंगे। कहता है हमने जो debenture जो खरीदा ना वो कब खरीदा हमने अपना debenture 31/12 को। 31/12 यानी कुछ यहां बीच में खरीदा 31/12। इसका मतलब हमने सितंबर में पेमेंट कर दिया, अक्टूबर नवंबर दिसंबर, यानी यहां से यहां तक 3 महीने हैं। और हाँ हमने अपने debenture को इस डेट पे खरीदा है और जो debenture होल्डर था उसका राइट तो यहां से यहां तक तो उसको पेमेंट हो गया हुआ इंटरेस्ट का, अब इसके बाद तो इंटरेस्ट का पेमेंट हुआ नहीं, उसको इंटरेस्ट का पेमेंट होता इस डेट पे, लेकिन मैंने उससे पहले ही खरीद लिया उससे। तो तीन महीने तक, थ्री मंथ तक तो इसने होल्ड किया था। अब इसके इंटरेस्ट की बात आएगी, अगर cum interest बोलेंगे तो भैया जो प्राइस दिया है उसमें से इंटरेस्ट घटा के हम ओन debenture interest कर लेंगे। ex interest होगा तो इंटरेस्ट आपको अलग से दिया जाएगा, जो प्राइस है वो प्राइस आपका सिर्फ debenture के लिए दिया जा रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ पे अगर cum interest की बात करते हैं हम, सबसे पहले हम इधर बात कर लेते हैं सर cum interest, point number one, cum interest, interest amount बनता है, जो debenture का अमाउंट बनता है that is हमारा कितना अमाउंट बन रहा है, नब्बे रुपए, और चार सौ इंटू नब्बे that is आपका छत्तीस हजार। लेकिन सर छत्तीस के छत्तीस हजार आपके किस चीज के हैं, ये ये टोटल है, इसमें तो ब्याज भी जुड़ा हुआ है, cum interest के हिसाब से ब्याज भी, तो इसका ब्याज निकाल दो इसमें से। तो ब्याज कैसे निकालोगे सर, आपका चालीस हजार फेस वैल्यू पे ब्याज निकालोगे, that is चालीस हजार इंटू में थ्री बाय ट्वेल्व, क्योंकि तीन महीने निकाले, और इंटू में रेट देख लो टेन बाय, तो क्या है, तो सर ये एक हजार रुपए का ब्याज बन गया। तो अगर एक हजार रुपए आपका ब्याज बन रहा है that is आपका सिर्फ और सिर्फ पैंतीस हजार का आपने debenture खरीदा है, ये माना जाएगा। क्योंकि आप इसको कैंसिल नहीं कर रहे तो एंट्री क्या होगा, ऑन debenture, जिसके अंदर कितने जाएंगे, पैंतीस हजार, क्योंकि पैंतीस का है, इंटरेस्ट एक हजार। और अब हम आपको पेमेंट जो करेंगे अपने बैंक से, that is आपको बैंक से पेमेंट हो जाएगा पूरे छत्तीस हजार। ये पेमेंट हो गया, कैंसिल नहीं हुआ। तो कैंसिल जब हुआ ही नहीं तो फिर वो प्रॉफिट ऑन कैंसिलेशन वाली तो बात ही नहीं रही। अब इकतीस मार्च जैसे ही आएगा, हम इकतीस मार्च को कर लेते तो एक इंटरेस्ट की एंट्री भी करनी पड़ेगी। तो ये एंट्री है हमारी इकतीस बारह को। इकतीस मार्च जैसे ही आएगा तो पेमेंट इंटरेस्ट का करना पड़ेगा। तो जब इंटरेस्ट का पेमेंट करना पड़ेगा तो यहां पे मजे की बात है कि हमें कुछ महीने का इंटरेस्ट का तो पेड कर चुके हैं ऑलरेडी, समय से ही पहले हमने कुछ का इंटरेस्ट तो हमने पहले ही पे कर दिया है, देखो आप। तो अब हमें इकतीस मार्च को जब इंटरेस्ट का पेमेंट करेंगे, यानी यहां से लेके साहब यहां तक का आपको ब्याज देना है, यहां से यहां तक का तो आपको दे के भगा दिया, लेकिन यहां से यहां तक का ब्याज आपको देना है। ये किसको देना है सर, इसे सेल्फ को देना पड़ेगा, तो हम खुद को तो ब्याज नहीं देते। तो यहां से यहां तक का इंटरेस्ट तीन महीने के बाद आगे के तीन महीने की एंट्री होगी हमारी, interest on debenture to interest on own debenture.
यानी साहब मैं बैंक की एंट्री तो नहीं कर सकता, अगर बैंक की एंट्री कर दूंगा क्रेडिट तो इसका मतलब तो हो जाएगा मैंने क्या करा, पेमेंट कर दिया। लेकिन क्या मैं खुद को इंटरेस्ट पेमेंट करूंगा? ये debenture है किसके पास, मेरे पास, उसको ब्याज किसको देना है, मुझे देना है, तो मैं पेमेंट नहीं करूंगा। तो ऐसे सिचुएशन में यहाँ पे तीन महीने का इंटरेस्ट बन गया, अगेन कितने का बन जाएगा, हजार रुपए का। सर कैसे बनेगा, कैलकुलेशन वही रहने वाली है जो कि आपका यहाँ पे तीन महीने का निकाला है। ये हो गया हमारा due interest on own debenture amount due, clear है यहां तक। अब इसके बाद स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में जाएंगे। तो जब हम जाएंगे स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में, तो हमारे पास टोटल पूरे साल का लोगे या छह महीने का लोगे? अगर आप पूरे साल का एक ही साथ इंटरेस्ट भेजते हैं तो पूरे साल का हम इंटरेस्ट निकाल लेंगे, जिसमें से हजार रुपए तो हमारे चले जाएंगे पूरा। जैसे कि मैं स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में पूरे साल का निकालूं तो कितने बनते हैं सर, चार हजार। चालीस हजार का दस परसेंट कितना बनेगा, और टू इंटरेस्ट ऑन debenture तीन हजार, नहीं पूरे चार ला डाल देते हैं इसको, एक तरीका से और कर लेते हैं, चार हजार डाल, ठीक है। पूरे debenture interest कैंसिल हो गए, पीछे भी यही कर दूंगा नहीं तो कैंसिल। अब आ जाएगा हमारा इंटरेस्ट ऑन ऑन debenture, ये आ गया, यहां क्रेडिट था डेबिट करके खत्म कर दिया, और टू स्टेटमेंट ये ऐसे कर लो एक हजार, ठीक है। पीछे भी ऐसे कर सकते हो, कोई दिक्कत यहां तक क्लियर है। अब सर ये था कौन सा cum interest. अब क्वेश्चन ने बोला कि आप ex interest से करो, तो ex interest का मतलब कुछ भी नहीं होगा। ex interest का मतलब कैलकुलेशन समझना, ये वाली दो एंट्री तो समान रहने वाली है, इसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, एंट्री यही रहेगी, बस यहां पे फर्क पड़ जाएगा थोड़ा सा। अब देखना कैलकुलेशन, ex interest का मतलब होता है भैया हम ब्याज तुम्हें अलग से देंगे, तो इसका मतलब सर आप जो पेमेंट कर रहे हो that is नब्बे रुपए और इनटू में चार सौ, तो आप छत्तीस हजार का जो पेमेंट कर रहे हो ये क्या है, ये सिर्फ debenture का पैसा है। उसके साथ साथ मैं तुम्हें इंटरेस्ट का भी पैसा अलग से दूंगा, क्योंकि एक्स का मतलब होता है एक्स्ट्रा, तो अलग से दूंगा, तो अलग से इंटरेस्ट का पैसा कितना बन रहा है सर, हजार। कैसे बनाया सर हजार, यहाँ कैलकुलेशन किया है ना हमने, वही रहेगा। तो यानी जो मेरे बैंक से पेमेंट जाएगा वो टोटल कितना जाएगा, थर्टी सेवन थाउजेंड। तो जो एंट्री बनेगा in on debenture that is जाएगा आपका thirty six thousand, interest on own debenture कितने बनेंगे सर, एक हजार, और जो मैं बैंक से पेमेंट करूंगा that is आपका बनेगा, ये देखो फर्क यही है, फर्क यही है।
फर्क यही है, समझ में आया? अब अगली एंट्री फिर से क्या करोगे, interest du. यहां पे आपने करा interest on own debenture to own debenture कर दिया था मैंने यहां, मेरे को लग रहा है ये एंट्री एक्स्ट्रा हो गई फिर, नहीं ठीक तो है, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। अब ये वाली जो एंट्री है यहां से यहां तक ये सेम हो जानी है। सबसे पहले आपको interest की एंट्री ड्यू करोगे तो interest on debenture to interest on own debenture एक हजार हो गया, ये ये समझो आप, ठीक है ना, एक हजार हमने कर दिया। अब हम सबसे पहले पी एंड एल में सारा interest खत्म कर देते हैं, तो statement profit and loss, total interest कितने डेबिट है, हमारे पुराने भी डेबिट रहे होंगे और अब भी डेबिट, तो टोटल मिला के हमारे चार हजार डेबिट हो गए होंगे, और to interest on debenture credit करके खत्म कर दिया हमने चार हजार। और एक हजार की जो एंट्री है वो मेरे पास नीचे जगह नहीं है, मैं एरो बना देता हूं कि एक हजार वाली एंट्री ये वाली इसके नीचे सेम हो जानी है, ठीक है। बताइए क्लियर है यहां तक? वो interest ये वाला interest है जो ऐड किया है कि भैया मैंने इस डेट पे तो खरीदा, सॉरी ये वाला interest है, ये वाला मैंने इस डेट पे आपसे खरीदा है और मैंने बोला तेरे को नब्बे दे दूंगा, आपने बोला ठीक है, और आपने बोला भैया मैंने तीन महीने ना रखा भी तो था उसका ब्याज, मैंने बोला वो भी अलग से दूंगा, जो debenture होल्डर ने अपने पास रखा था पुराने वाले में, तो मैं छत्तीस तो वैसे दे रहा था, हजार रुपए अलग से दूंगा, तो कितने हो गए सैंतीस, तो बैंक से पेमेंट देखो मेरे सैंतीस निकल गए। और cum interest में क्या होता था कि तेरे को जो नब्बे दे रहे हैं, नहीं इस वाले में था तेरा पेमेंट कितना बन रहा है छत्तीस, और आपने बोला भैया दो महीने रखे थे तीन महीने रखे उसका ब्याज, मैंने ब्याज ब्याज नहीं, छत्तीस में तेरा ब्याज जुड़ा हुआ है, जो मैं तुझे नब्बे रुपए वैल्यू बता रहा हूं ना ब्याज के साथ है तेरा वो। तो अब आप कैलकुलेशन करोगे कि छत्तीस देने थे जिसमें से हजार ब्याज है, तो debenture debenture कितने का खरीदा, वो तो पैंतीस का ही हुआ। और दूसरे वाले में क्या है भाई नब्बे दे रहा हूं ना, ये तो तेरे से सिर्फ debenture खरीद रहा हूं और ब्याज तो मैं तुझे अलग से दूंगा। बताइए क्लियर है? एक और क्वेश्चन देखें, यहां तक किसी बच्चे को डाउट है तो बताइए। बुक में ये क्वेश्चन जो होगा आपके, ये आपके बुक में होगा ट्वेंटी, कौन सा ये देख लेते हैं, यहाँ पे ट्वेंटी थ्री या ट्वेंटी टू, आपके बुक में ट्वेंटी थ्री या ट्वेंटी टू हो सकता है।